मध्य प्रदेश में मानसून की बेरुखी के चलते कई जिले और तहसील सूखे की चपेट में आ गए हैं। खरगोन से कांग्रेस विधायक रवि जोशी ने उनके क्षेत्र की तहसील को सूखाग्रस्त घोषित करने की मांग की है। इसे लेकर वे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से भी मुलाकात कर चुके हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने बयान देते हुए कहा कि उनकी तहसील में एक किसान ने कर्ज और सूखे के चलते आत्महत्या कर ली है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार को जल्द ही उनके जिले में द्वितीय चरण की कर्ज माफी भी शुरू करना चाहिए और अगर भाजपा सरकार ऐसा नहीं करती है तो फिर उनकी सरकार बनने पर वह दोबारा से कर्ज माफी शुरू करेंगे।
2013 से केंद्र सरकार के लोग जब जनता के बीच गए तो जनता को एक ही लुभावनी नारा दिया कि किसान की आय दो गुना करेंगे, लेकिन वो आज तक दो गुना तो नहीं हुई, आय कम हुई है। कमलनाथ जी की सरकार ने एक बहुत बड़ा जनता के हित में निर्णय लिया कि किसान का कर्जा माफ, उसका प्रथम चरण द्वितीय चरण चल रहा था। खरगोन जिले में द्वितीय चरण पे काम हो गया था, लेकिन खरगोन और गोगावां तहसील रह गई थी जहां किसान अभी भी कर्जे से हैं। कल की घटना देखने को मिली कि जितेंद्र जगदीश पाटीदार ग्राम पंदानिया तहसील खरगोन के किसान ने जो आत्महत्या करी है, उसके परिवार में सोसाइटी का कर्जा, बैंक का कर्जा था और इस वर्ष बारिश ने भी अपनी कुछ नाराजी रखी होगी। खरगोन जिले में बारिश औसत से कम हुई, विशेषकर खरगोन तहसील के अंदर औसत से बहुत कम हुई। किसानों ने बीज बो दिया था, बारिश नहीं हुई समय पे, बीज खराब हुआ, दोबारा बीज की व्यवस्था करके किसानों ने बोया। फसलें बुरी हालत में है बारिश नहीं होने से। कल जिस किसान ने कर्ज माफ के कारण, सूखे के कारण आत्महत्या करी, मैं 1.5 महीने पहले शिवराज सिंह जी को और उनके प्रशासन को बार बार पत्र दे चुका हूं, 3 बार पत्र दे चुका हूं कि खरगोन जिले को और खरगोन गोगावां तहसील को तत्काल प्रभाव से सूखा ग्रस्त घोषित करें, किसान को, गरीब को, मजदूर को राहत देने का काम करें। जिन तहसीलों में कर्ज माफी का द्वितीय चरण नहीं हुआ वहाँ करें, जिन जगह पे द्वितीय चरण हो चुका है कर्ज माफी का उस जगह तृतीय चरण चलाएं, ताकि किसान को कुछ राहत मिलेगी, किसान कर्ज से मुक्त होगा और सूखे की स्थिति से निपट लेने में। कुल मैं शिवराज सिंह जी से मांग करता हूं कि तत्काल सूखे प्रभावित तहसीलों को सूखाग्रस्त घोषित करके वहाँ किसान के लिए, गरीब के लिए और मजदूर के लिए राहत की व्यवस्था। बिल्कुल निश्चित, जिस मुकाम पर इन्होंने छोड़ दिया, द्वितीय चरण को रोका है, वहाँ द्वितीय चरण या तृतीय चरण रोका है, तृतीय चरण किसान को हम बिल्कुल राहत देंगे, कर्ज माफी को लागू करेंगे। धन्यवाद।
भोपाल से EMSTV के लिए वीडियो जर्नलिस्ट देवेंद्र माली के साथ हेमंत माली की रिपोर्ट।